हेलो एवरीवन, आप लोग का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि Indian Idol में जो Interview कैसे लिया जाता है। जब भी आप ऑडिशन देने जाते हैं वहां पे, तो आपका फर्स्ट राउंड ऑडिशन पहले होता है। फर्स्ट राउंड ऑडिशन होने के बाद सेकेंड राउंड के लिए आप लोग को बोला जाता है कि वहीं पे सेकेंड राउंड का भी ऑडिशन होता है। सेकेंड राउंड का ऑडिशन होने से पहले आपका Interview लिया जाता है, उसके बाद ही आपको परफॉर्म करने दिया जाता है, ऑडिशन देने दिया जाता है। तो आखिरकार ऑडिशन में क्या क्या पूछा जाता है और ऑडिशन किस तरह से लिया जाता है, इस वीडियो में मैं आज आप लोग से क्लियर करूंगा। इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और मेरे चैनल में नए आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों को बता दूँ कि यहाँ पे जस्ट आपका क्या होता है कि एक रूम होता है, उसमें हर कंटेस्टेंट बैठे हुए रहते हैं, ठीक है। उसके बाद एक एक करके इस जैसे कि हम यहाँ पे टेबल लगा दिए और वहाँ पे बैठे हुए सारे कलाकार। तो इस तरह से क्या होता है कि एक एक करके वहाँ पे बुलाया जाता है और वहाँ पे Interview होता है सब लोगों के सामने। ऐसा नहीं कि ज़ोर ज़ोर से बोला जाता है, जस्ट दूर में रहता है टेबल और उसमें आपका Interview लिया जाता है। Interview में क्या क्या पूछा जाता है, मेन चीज़ ये, अगर आप इसमें अच्छे से पास कर गए, अच्छे से जवाब दे दिए एक एक करके, तो आप यहाँ पे आराम से सिलेक्ट हो सकते हैं, Interview में ही सिलेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि इससे ही वो लोग को क्या होता है, स्टोरी मिलता है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पूछता है कि आप कहाँ से हैं, आपका नाम क्या है, आपका पिता का नाम, आपका पिताजी क्या करते हैं, आपके पहले बैकग्राउंड के बारे में पूछा जाएगा कि आप क्या करते हैं, मेनली ये पूछा जाएगा। और कहाँ से है ये भी मायने रखता है, क्योंकि आप अगर बड़े सिटी से होंगे तो वहाँ पे ऑब्वियसली लोग ज़्यादा होंगे, जैसे कि यूपी से या फिर मध्य प्रदेश या फिर कहीं भी, जैसे कि अयोध्या से है ऋषि सिंह, इस तरह से होता है। तो इस तरह से भी वो लोग अंदाज़ा लगाते हैं कि ये यहाँ से कोलकाता से, ये वहाँ से, तो यहाँ पे क्राउड ज़्यादा है, इस तरह से वो लोग लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह से पूछा जाता है। पूछने के बाद क्या होता है कि बैकग्राउंड के बारे में आप बता दिए, अगर आप बता रहे हैं, कोई भी पूछ रहा है आपको चीज़, तो उसमें आप बताने का कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा आपका रियलिटी, सच्चाई, ठीक है, वो बताने की कोशिश कीजिए, आपके साथ जो हुआ है। ऐसा नहीं कि आप बना चना के बढ़ा चढ़ा के आप बोल दिए फिर आपका स्टोरी बन गया, ऐसा नहीं। आपका जो रियल है, रियल इंसिडेंट है, वही बताइएगा कि अगर आपका पिता नहीं है, माता नहीं है, आप ऐसे ही बड़े हुए हैं, तो इस तरह से है, ठीक है। आपका बैकग्राउंड पहले पूछा जाएगा, बैकग्राउंड किस तरह से, आप क्या करते हैं। अगर आप छोटा मोटा काम करते हैं, ट्यूशन पढ़ाते हैं या फिर कुछ भी करते हैं, तो आप वो सिंपल ही बोल दीजिएगा। ऐसा नहीं कि मैं इस कंपनी में काम करता हूँ, उस कंपनी में काम करता हूँ, ऐसा नहीं बोलना है। जो भी आप करते हैं, जो कुछ भी करते हैं, सिंपल चीज़ करते हैं, वही आप लोग बताइएगा।
ज़्यादातर ऐसे ही होते हैं जो छोटा मोटा चीज़ करते हैं, पढ़ाई करते हैं, बहुत सारे ऐसे भी हैं। उसके बाद आपको पूछा जाएगा पिताजी क्या करते हैं, तो सिंपल ही पिताजी जो करते हैं, आप अगर आपके पास आपके साथ रहते हैं तो आप लोग बताइएगा कि रहते हैं, अगर नहीं रहते हैं तो बताइएगा नहीं रहते हैं, ऐसे ऐसे प्रॉब्लम है हम लोग का, सब कुछ जितना भी है ना सब कुछ प्रॉब्लम आप लोग बताइएगा वहाँ पे, क्योंकि उसी तरह से एक आप लोग का स्टोरी बनता है जिससे वो लोग रिलेट कर पाते हैं और वो शो में ले पाते हैं, ठीक है। इस तरह से आप लोग बताइएगा। उसके बाद मेन चीज़ जो यहाँ पे पूछा जाता है Interview में, मेन चीज़ जो होता है वो होता है कि आप Indian Idol क्यों बनना चाहते हैं, आप Indian Idol में ऑडिशन क्यों देना चाहते हैं, क्यों आप यहाँ पे आए हैं। ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चन होता है। इसका अगर आप लोग अच्छे से जवाब दे दिए तो आपको शो में ले लिया जाएगा। Indian Idol में आप ऑडिशन देने क्यों आए हैं और इससे हम लोग का क्या फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि आप लोग जानते होंगे कि Indian Idol में क्या होता है, टीआरपी मायने रखता है, और अगर आप उस तरह से टीआरपी बटोर सकते हैं, टीआरपी लोग को दे सकते हैं, तो आपको डेफिनेटली वहाँ पे ले लेगा। अगर आपको उस तरह से क्रिएटिविटी आता है, लोगों को हंसाना आता है, या फिर सिंगिंग करते करते एक्टिविटी आता है, तो कुछ भी तरह का, जैसे कि टीआरपी आना चाहिए, ठीक है, लोगों को हंसाना या फिर उस तरह का एक्टिंग करना, एक्टिंग में या फिर सिंगिंग में अच्छे से, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपको आता है तो उस तरह से आप लोग बोलिएगा कि सिंगिंग के अलावा मुझे और भी एक्टिंग भी आता है, लोगों को हंसाना, कॉमेडी भी करने भी आता है। तो इस तरह से अगर आपको कुछ आता है, मुझे मेल फीमेल दोनों में गाना आता है, तो इस तरह से अगर आप लोग क्रिएटिविटी दिखाते हैं, अगर आप बोलते हैं उसको कि नहीं भाई मुझे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और भी आता है, आपको और भी कुछ आता है, तो उसमें क्या होता है कि आपका जो सिलेक्शन का चांसेस बढ़ जाता है। आप अच्छा गाएं बुरा गाएं, आपका अगर स्टोरी अच्छा बनता है तो आपको मुंबई राउंड के लिए ले जाया जाता है। आप लोग देखिएगा कि बहुत सारे ऐसे कंटेस्टेंट होते हैं कि उनको गाना गाना नहीं आता है, बल्कि वो गाना मेल के वॉइस में भी गाता है, फीमेल के वॉइस में भी गाता है, और थोड़ा एक्टिंग करता है, इधर कॉमेडी लोगों को हंसाता है, तो वो लोग को भी चांस मिल जाता है। अगर इस तरह से आप लोग भी जाना चाहते हैं तो आप लोग भी इस तरह से कर सकते हैं, बोल सकते हैं कि नहीं मुझे इस तरह का कॉमेडी आता है, तो इस तरह से भी आप लोग मुंबई राउंड तक पहुंच सकते हैं, वहां पे जा सकते हैं। हिमेश रेशमिया सर, नेहा कक्कड़ मैम और जितने भी सुपर जज होते हैं उन लोग से मिल सकते हैं। तो इस तरह से होता है गाइज टीआरपी। जस्ट इस तरह से Interview होता है, आपको पूछा जाता है, हर बार Interview होता है और Interview के बाद ही आप ऑडिशन देते हैं, तो Interview होता ही होता है। तो इसलिए आप लोग पहले से ही प्रिपेयर रहिए कि आप Interview कैसे दें, ठीक है। उसके बाद आपको पूछा जाएगा कि आप कहाँ से म्यूज़िक सीखे हैं, ये बहुत ही मायने रखता है। अगर आप यूट्यूब से सीखे हैं तो बोलिएगा यूट्यूब से सीखे हैं, इधर उधर करके सीखे हैं। अगर आप बोलेंगे कि अगर आप सीखे हैं कि कोई गुरु से सीखे हैं, तो वो बोलिएगा यहाँ पे मैं गुरु के साथ पास सीखा हूँ। तो इस तरह से आपको सच बताना है, कोई भी झूठ आपको नहीं बताना है। Interview में जो भी पूछा जाएगा आपको धड़ाधड़ जवाब देना है, और ऐसा नहीं कि कुछ बोल रहे हैं कुछ रुक रहे हैं बोल रहे हैं। आपको जो आपका मन में है, जो आपके साथ हुआ है, जो घटना है, जो सच्चाई है, वही बताना है और दूसरा कुछ ऊट पटांग नहीं बताना है। तो यही था दोस्तों आज के वीडियो में आप लोगों को बताना था कि Interview किस तरह से लिया जाता है, किस तरह से पूछा जाता है। I hope आप लोग को ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। तो अगर आप लोग को हेल्पफुल ये वीडियो लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट आप लोग को मिलती रहे दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में दोस्तों।